दोस्तों अगर आप सोच रहे हो कि एक YouTube channel बनाने के लिए आप सोच रहे हो, या दोस्तों आप YouTube पर शॉर्ट वीडियो अपलोड करने के लिए सोच रहे हो कि आप वीडियो अपलोड करते हो या नहीं, आप मतलब सोच रहे हो, तो इसके लिए दोस्तों सबसे पहले आपको YouTube की जो फर्स्ट कदम होता है, जो फर्स्ट स्टेप होता है, फर्स्ट स्टेप यह होता है कि YouTube पर वीडियो अपलोड करने से पहले वीडियो जो एडिटिंग है, एडिटिंग आपको सीखना बहुत ही ज़रूरी है। अगर दोस्तों आप एडिटिंग नहीं कर पाते हो तो आप YouTube पर वीडियो अपलोड नहीं कर सकते हो। और जो video editing है इसमें मतलब क्वालिटी है और लो क्वालिटी है। अगर दोस्तों आप मतलब जैसे तैसे वीडियो अपलोड करते हो, वीडियो में क्वालिटी नहीं आता है, तो आपके वीडियो पर व्यूज भी नहीं आएंगे और आपके चैनल जो है सब्सक्राइब भी लोग नहीं करेंगे। तो दोस्तों सबसे बड़ी जो फर्स्ट जो कदम होता है, फर्स्ट जो स्टेप होता है, ये स्टेप होता है कि video editing करना जो है आपको आना चाहिए। तो मैं आज आप लोगों को ये चीज़ दिखाने वाला हूँ कि kinemaster से आप ए टू जेड मतलब kinemaster के अंदर जितना मतलब ऑप्शन है, सारी ऑप्शंस के बारे में हम आप लोगों को दिखाने वाला हूँ कि एक वीडियो प्रोफेशनल एक वीडियो आप mobile से कैसे एडिट कर सकते हो। और जो kinemaster एप्लीकेशन मैं आज आप लोगों को रिव्यू करने वाला हूँ, जिस एप्लीकेशन के थ्रू video edit करके आप लोगों को मैं दिखाने वाला हूँ, इस एप्लीकेशन पर watermark जो है देखने को नहीं मिलता है। सो दोस्तों कैसे video editing करना है, एक प्रोफेशनल video YouTube के लिए कैसे एडिटिंग करना है, या फेसबुक के लिए, या पेज के लिए, या शॉर्ट वीडियो कैसे एडिट करना है, सारी चीज आज की इस वीडियो में आप लोगों को मैं दिखाने वाला हूँ। वीडियो कंटिन्यू देखते रहना है। दोस्तों मैं गारंटी लेता हूँ कि इस वीडियो एक बार या दो बार देखने के बाद video editing के बारे में आप और वीडियो देखने की कोई जरूरत नहीं है। दोस्तों इसी वीडियो से आपका जो काम है आप सक्सेसफुल कर पाएंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों देखिए, वीडियो शुरू करने से पहले मेरा एक छोटी सी रिक्वेस्ट है भाई, अगर आप फर्स्ट टाइम मेरे चैनल पर विजिट किया है तो भाई मेरा एक ही रिक्वेस्ट है कि आप मेरे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करना है, क्योंकि YouTube पर मेरा तीन साल की एक्सपीरियंस है और उसी एक्सपीरियंस के साथ आप लोग को मैं video editing के बारे में सिखाने वाला हूँ। मेरा सिर्फ ये चैनल नहीं है बल्कि मेरा और एक पुराना चैनल है, जिस चैनल की लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन पर मैं दे रखा हूँ, आप जाके चेकआउट कर सकते हैं। इस चैनल से मेरा ऑलरेडी अर्निंग हो रहा है। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों सबसे पहले आप अपने मोबाइल फ़ोन में kinemaster एप्लीकेशन ओपन करना है। दोस्तों ये जो एप्लीकेशन है, ये जो kinemaster एप्लीकेशन है, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन पर लिंक मिल जाएगा। आप इस लिंक के थ्रू दोस्तों ये एप्लीकेशन डाउनलोड कर सकते हैं। दोस्तों इस kinemaster के अंदर watermark देखने को नहीं मिलता है। तो दोस्तों video editing करने के लिए सबसे पहले दोस्तों यहाँ जो मिडिल में जो आइकन है प्लस आइकन वाला, तो इस ऑप्शन पर क्लिक करना है। इस ऑप्शन पर दोस्तों जैसे आप क्लिक करेंगे उसके बाद दोस्तों आपको रेशो चूज करना है। YouTube video editing के लिए दोस्तों आपको सिक्सटीन बाई नाइन आपको चूज करना है। mobile के लिए video editing के लिए दोस्तों आपको नाइन बाई सिक्सटीन चूज करना है। दोस्तों इंस्टाग्राम, फेसबुक और रील्स वीडियो बनाने के लिए दोस्तों आपको वन बाई वन चूज करना है। तो दोस्तों आज आप लोग को मैं YouTube वीडियो कैसे एडिटिंग किया जाता है, एक प्रोफेशनल वीडियो कैसे एडिट किया जाता है, इसके लिए दोस्तों आपको सिक्सटीन बाई नाइन चूज करना है।
सिक्सटीन बाई नाइन चूज़ करने के बाद दोस्तों सबसे पहले आपको यहाँ देखिए एक बड़ा आइकन दिख रहा है। तो इस आइकन के सबसे टॉप पर देखिए मीडिया ऑप्शन है, मीडिया ऑप्शंस पर क्लिक करना है। दोस्तों जैसे आप मीडिया ऑप्शंस पर क्लिक करेंगे उसके बाद दोस्तों आपके मोबाइल की जो गैलरी है, गैलरी में जो भी वीडियो है, फोटोज़ है, जो भी डॉक्यूमेंट वगैरह है, सब कुछ यहाँ पर दिखाई देता है। तो सबसे पहले तो दोस्तों जो भी वीडियो आप एडिटिंग करना चाहते हो वही वीडियो दोस्तों आपको इनपुट करना है, ऐड करना है। चलिए दोस्तों मैं ये वीडियो ऐड कर लेता हूँ। इस वीडियो दोस्तों यहाँ आ चुका है, मैं इस वीडियो पर क्लिक करता हूँ। यहाँ दोस्तों देखिए डान ऑप्शन है, डान ऑप्शन पर मैं क्लिक करता हूँ। जैसे दोस्तों मैंने क्लिक किया है तो दोस्तों ये वीडियो ऐड हो चुका है kinemaster के अंदर। तो दोस्तों ये video right side and left side यानी कि लेफ्ट पोजीशन पर अगर वीडियो लेकर आना है तो दोस्तों यहाँ एक ऑप्शन देखिए, इस ऑप्शन पर जैसे आप क्लिक करेंगे देखिए फर्स्ट पोजीशन पर आ चुका है। अगर दोस्तों आप लास्ट पोजीशन पर लेके जाना है तो दोस्तों फिर से इस ऑप्शन पर क्लिक करना है। यहाँ देखिए लास्ट पोजीशन पर आ चुका है। तो सबसे पहले तो दोस्तों आपको क्या करना है कि देखिए वीडियो जब आप शूट करते हो तो वीडियो शूट करने के समय दोस्तों फर्स्ट पोजीशन में थोड़ा बहुत काट करना होता है, क्योंकि जब आप कैमरा जब शुरुआत में शुरू करते हो, कैमरा चालू करते हो, तो दोस्तों यहाँ आप लोगों को मैं वीडियो प्ले करके दिखाने वाला हूँ कि कहाँ तक तो आपको काट करना है। दोस्तों देखिए वीडियो प्ले करने के लिए इस आइकन पर क्लिक करना है। दोस्तों यहाँ देखिए बात अभी तक शुरू नहीं हुआ है। दोस्तों यही से जो दोस्तों वॉइस शुरू हो चुका है। तो दोस्तों ये जो डंडा है, एक चीज़ याद रखना है, इस डंडा आप जहाँ पर रखेंगे उस डंडा के हिसाब से आपको काट करना है। जैसे कि इस डंडा की लेफ्ट साइड पर मुझे काटना है, ये एक्स्ट्रा पार्ट है, तो दोस्तों डंडा यहाँ रखना है। देखिए दोस्तों मैं जहाँ से बात शुरू हुआ है वहाँ तक मैं ये डंडा सिलेक्ट करता हूँ। देखिए दोस्तों यही से मतलब मेरा बात जो है मैंने शुरू किया है। तो ये जो लेफ्ट साइड है दोस्तों एक्स्ट्रा पार्ट है, काट करना है। काट करने के लिए दोस्तों सिंपली इस लेयर पर क्लिक करना है, सीजर पर क्लिक करना है, first option trim to left a play head, इस ऑप्शन चूज करना है, डन ऑप्शन पर क्लिक करना है। मैंने काट कर लिया है। उसके बाद दोस्तों ला जाना है लास्ट पोजीशन पर। तो दोस्तों चलिए मैं लास्ट पोजीशन पर लेके चलता हूँ। यहाँ दोस्तों देखिए लास्ट पोजीशन में जब आप कैमरा बंद करते हो तो दोस्तों यहाँ आप देख सकते हो, जैसे कि मैं वीडियो प्ले करता हूँ तो दोस्तों यहाँ देखिए मैं कैमरा जो है बंद कर रहा हूँ। तो दोस्तों ये जो एक्स्ट्रा पार्ट है, एक्स्ट्रा पार्ट आपको डिलीट करना है। तो जहाँ तक दोस्तों आपका वीडियो है वहाँ तक दोस्तों ये रेड कलर की डंडा आपको रखना है। उसके बाद दोस्तों ये जो है इसका नाम है लेयर, इस वीडियो जो है इस लेयर पर क्लिक करना है, सीजर पर क्लिक करना है, सेकंड ऑप्शन चूज करना है trim to right of play head, इसके बाद क्लिक करना है, डन ऑप्शन पर क्लिक करना है, तो राइट साइड पर काट हो चुका है। उसके बाद दोस्तों इस ये जो वीडियो है फास्ट पोजीशन पर मैं लेके आता हूँ। उसके बाद दोस्तों इस लेयर पर क्लिक करना है। दोस्तों जैसे आप लेयर पर क्लिक करेंगे उसके बाद दोस्तों एक एक ऑप्शंस की जो मतलब एक एक ऑप्शंस के बारे में आप लोग को मैं दिखाने वाला हूँ कि ये ऑप्शन से क्या होता है, बाकी ऑप्शन से क्या होता है। तो यहाँ देखिए दोस्तों सीजर जो है, सीजर से आप तीन काम कर सकते हो, चार काम कर सकते हो। जैसे कि आप सीजर पर क्लिक करेंगे तो दोस्तों देखिए आप देखिए वीडियो की अगर बीच में आप कुछ पार्ट आपको डिलीट करना है तो दोस्तों मान लीजिए दोस्तों यही से मैं फिफ्टीन सेकंड डिलीट करना है तो लेयर पर क्लिक करना है, सीजर पर क्लिक करना है, यहाँ देखिए स्प्लिट एट प्ले हेड इस ऑप्शन चूज करना है, इसके बाद डाउन पर क्लिक करना है। इसके बाद दोस्तों यही से दोस्तों आपको मान लीजिए मैं फिफ्टी सेकंड काट करना है तो दोस्तों यही से मैं काट करता हूँ। तो फिर से इस लेयर पर क्लिक करना है, सीजर पर क्लिक करना है, स्प्लिट एंड प्ले हेड पर क्लिक करना है, इसके बाद डाउन पर क्लिक करना है। इसके बाद दोस्तों देखिए ये पार्ट अलग हो चुका है तो ये पार्ट मैं डिलीट कर लेता हूँ। तो यहाँ देखिए लेफ्ट साइड पर डिलीट ऑप्शन है, डिलीट पर क्लिक करना है, डिलीट हो चुका है। उसके बाद दोस्तों मान लीजिए इस वीडियो के बीच में आप एक इंट्रो ऐड करना है तो इंट्रो दोस्तों ऐड करने के लिए ये जो रेड कलर की जो डंडा है इस व्हाइट कलर के ऊपर रखना है। उसके बाद दोस्तों सिंपली व्हाइट पर क्लिक करना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ देखिए इंट्रो आ चुका है तो दोस्तों यहाँ से आप इंट्रो भी ऐड कर सकते हो। जैसे कि मैं एक सिलेक्ट करके दिखाता हूँ कि दोस्तों यहाँ आप देख सकते हो। तो दोस्तों यही से ये काम किया जाता है। तो दोस्तों चलिए मैं ये कैंसिल कर लेता हूँ। उसके बाद दोस्तों मान लीजिए इस ऑप्शन पर दोस्तों आपको क्या करना है कि दोस्तों देखिए मान लीजिए बीच में एक वीडियो ऐड करना है तो ऐड वीडियो कैसे करना है दोस्तों देखिए ये जो दोस्तों व्हाइट कलर है व्हाइट कलर पर रखना है। उसके बाद दोस्तों सिंपली आपको इस मीडिया पर क्लिक करना है। उसके बाद दोस्तों जहाँ से आप ये वीडियो ऐड करना है, चलिए मैं ये ग्रीन कलर वाली वीडियो जो है ऐड कर लेता हूँ बीच में। और उसके बाद दोस्तों डाउन पर क्लिक करना है। दोस्तों यहाँ देखिए राइट साइड पर मेरा वीडियो है और लेफ्ट साइड पर मेरा वीडियो है और वीडियो के बीच में मैंने ये पार्ट ऐड किया है। तो यही से दोस्तों वीडियो के बीच में जो पार्ट काट करना है काट किया जाता है और बीच में जो भी पार्ट आप ऐड करना है यही से ऐड किया जाता है। आप बात करते हैं कि दोस्तों ये बीच में जो पार्ट मैंने ऐड किया है ये मैं डिलीट करता हूँ। इस लेयर पर मैंने क्लिक किया है, लेफ्ट साइड पर डिलीट पर क्लिक किया है तो मैं डिलीट कर दिया है। उसके बाद दोस्तों आपको क्या करना है, उसके बाद दोस्तों देखिए फिर से इस लेयर पर क्लिक करना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ देखिए राइट साइड पर देखिए एक ऑप्शन है, इस ऑप्शन पर क्लिक करना है। दोस्तों आपकी अगर आपकी वीडियो जूम करना है या जूम इन करना है, जूम आउट करना है तो दोस्तों यही से किया जाता है। दोस्तों मैं ज़रा जूम करता हूँ स्क्रीन पर मैं क्लिक करके, और दोस्तों मैं जितना जूम किया है उतना जूम करके मान लीजिए मैं ये वीडियो ऑडियंस को दिखाने वाला हूँ। तो दोस्तों यहाँ देखिए एक ऑप्शन देखिए is equal to is equal to पर क्लिक करना है, डाउन ऑप्शन पर क्लिक करना है। तो दोस्तों पूरा वीडियो जूम होके लोग देखेंगे। तो यही से दोस्तों जूम इन जूम आउट करना है। उसके बाद दोस्तों फिर से इस लेयर पर क्लिक करना है। राइट साइड पर दोस्तों देखिए एक माइक की आइकन है, माइक पर क्लिक करना है। दोस्तों आपके वीडियो की साउंड और भी ज़्यादा करना है तो दोस्तों हंड्रेड पर क्लिक करके दोस्तों पूरा टू हंड्रेड तक आप कर सकते हो। यहाँ दोस्तों देखिए कंप्रेसर जो है दोस्तों देखिए यहाँ दोस्तों आपको बिल्कुल चढ़चढ़ नहीं करना है। दोस्तों देखिए बहुत ऐसे लोग होता है कि जो गाना या वीडियो ईयरफोन की माध्यम से सुनता है, तो ईयरफोन की कभी-कभी आप बहुत ऐसे वीडियो हैं कि एक साइड पर सुनाई देता है और एक साइड पर सुनाई नहीं देता है। तो दोस्तों यही से ये काम किया जाता है। दोस्तों यहाँ देखिए लेफ्ट एंड राइट और पूरा बीच में यानी कि दोनों कान में सुनाई देता है। अगर दोस्तों आप लेफ्ट करोगे तो सिंपली लेफ्ट ईयर पर सुनाई देगा। उसके बाद दोस्तों नीचे देखिए पिच, तो पिच पर जैसे दोस्तों आप क्लिक करेंगे तो दोस्तों यही से आपकी जो वॉइस है आप पतली कर सकते हो या मोटा भी कर सकते हो। जैसे कि यहाँ माइनस है, प्लस है, आप देख सकते हो। तो यही से दोस्तों आपको ये वॉइस जो है चेंज करना है। उसके बाद दोस्तों फिर से आपको लेयर पर क्लिक करना है। इसके बाद दोस्तों नीचे देखिए clip and graphic, graphic options पर क्लिक करके दोस्तों आपके वीडियो में आप ग्राफिक डाल सकते हो। जैसे कि मैं एक डाल के दिखाने वाला हूँ, तो दोस्तों कोई भी आप चूज कर सकते हो। उसके बाद दोस्तों मैंने एक स्टार चूज किया है। यहाँ दोस्तों मेरे वीडियो पर आप देख लीजिए कि कैसे स्टार जो है शुरू हुआ है। तो दोस्तों ये काम यही से किया जाता है। चलिए मैं कैंसिल कर लेता हूँ। उसके बाद दोस्तों फिर से लेयर पर क्लिक करना है। नीचे देखिए स्पीड एंड कंट्रोल, इस ऑप्शन पर क्लिक करके दोस्तों आपकी वीडियो जो है आप जो वीडियो में स्पीड ज़्यादा कर सकते हो और स्पीड घटा भी सकते हो। जैसे कि उदाहरण तौर पर दोस्तों आप लोगों को मैं कहना चाहता हूँ, देखिए बहुत ऐसे वीडियो हैं कि 10 मिनट का काम 2 मिनट में कंप्लीट दिखाई देता है। तो दोस्तों यही से किया जाता है कि 10 मिनट का काम आप 2 मिनट में लोगों को दिखा सकते हो। इसके लिए दोस्तों आपको इस वीडियो में स्पीड दोस्तों यहाँ आप देख सकते हो ज़्यादा आप कर सकते हो और घटा भी सकते हो। तो दोस्तों यही से ये काम किया जाता है। बाकी दोस्तों फिर से आपको लेयर पर क्लिक करना है और थर्ड जो ऑप्शन है दोस्तों देखिए रोटेट एंड मिररिंग, इस ऑप्शन पर क्लिक करके दोस्तों आपकी वीडियो जो है आप रोटेट कर सकते हो। जैसे कि यहाँ आप देख लीजिए, तो नीचे दोस्तों और भी आप देख सकते हो पूरा रोटेट आप कर सकते हो। यहाँ दोस्तों आप देख सकते हो। तो दोस्तों यही से वीडियो रोटेट किया जाता है। इसके बाद दोस्तों फिर से लेयर पर क्लिक करना है। उसके बाद दोस्तों आपको क्या करना है, कलर एंड फिल्टर। आपकी वीडियो में दोस्तों आप कलर डाल सकते हो। जैसे कि मेरा जो वीडियो है मैंने व्हाइट देखने को लग रहा है। जैसे कि आप ब्लैक एंड व्हाइट बनाना चाहते हो तो दोस्तों यही से आप ब्लैक एंड व्हाइट भी बना सकते हो। यहाँ आप देख लीजिए। तो दोस्तों यही से वीडियो की कलर जो है चेंज किया जाता है। इसके बाद दोस्तों फिर से इस लेयर पर क्लिक करना है। दोस्तों देखिए हर एक काम में लेयर पर क्लिक करना होता है। उसके बाद दोस्तों ये ऑप्शन डिस्प्ले होता है। उसके बाद दोस्तों नीचे देखिए कलर एडजस्टमेंट, दोस्तों कलर एडजस्टमेंट पर क्लिक करके दोस्तों आपके वीडियो में आप कलर जो है एडजस्ट कर सकते हो। जैसे कि ब्राइटनेस आप घटा भी सकते हो, ज़्यादा भी कर सकते हो, कम भी कर सकते हो। इसके बाद दोस्तों कलर भी आप और भी ज़्यादा कर सकते हो, जैसे कि आप देख सकते हो। तो दोस्तों ये चीज़ यही से किया जाता है। इसके बाद दोस्तों फिर से लेयर पर क्लिक करना है। उसके बाद दोस्तों नीचे देखिए वॉल्यूम इनवेलप, तो दोस्तों वॉल्यूम पर क्लिक करके दोस्तों आपके वीडियो में आप हाई वॉल्यूम ऐड कर सकते हो। जैसे कि आपकी जो वॉइस है आप ज़्यादातर वॉल्यूम से लोग सुन पाएंगे। अगर दोस्तों 100 में से आप 200 करोगे तो आपकी वीडियो और भी बेहतर मतलब वॉल्यूम होता है। उसके बाद दोस्तों फास्ट पोजीशन पर दोस्तों 200 करना है। इसके बाद दोस्तों ये वीडियो खींच कर आपको क्या करना है कि आ, राइट साइड पर लेके जाना है। जैसे कि मैंने पूरा मतलब राइट पोजीशन पर लेके गया हूँ। उसके बाद दोस्तों यहाँ आप देख सकते हो, जैसे कि आ, मैं आप लोगों को मैं दिखाता हूँ, जैसे कि वॉल्यूम इनवेलप। तो दोस्तों यहाँ देखिए 164, तो ये 200 कर देना है। तो पूरा बराबर साउंड जो है कंप्लीट हो चुका है। इसके बाद दोस्तों आपको क्या करना है कि फिर से दोस्तों इस लेयर पर क्लिक करना है। दोस्तों देखिए मैं एक एक ऑप्शंस के बारे में आप लोगों को मैं दिखा रहा हूँ कि किस ऑप्शन से क्या काम होता है।
उसके बाद दोस्तों नीचे देखिए एक ऑप्शन देखिए ऑडियो फिल्टर। दोस्तों ऑडियो फिल्टर पर क्लिक करके आपकी जो वॉइस है आप वॉइस चेंज कर सकते हो। जैसे कि आप एक छोटे बच्चा की वॉइस, आपकी जो वॉइस है आप एक छोटा बच्चा की वॉइस आप कर सकते हो, एक बुढ़ा लोगों की वॉइस आप यही से सिलेक्ट कर सकते हो। तो दोस्तों यही से ये काम किया जाता है। उसके बाद दोस्तों ये, ये जो ऑप्शन है सारी ऑप्शन कंप्लीट हो चुका है। नीचे आप देख सकते हो सबसे नीचे जो है दोस्तों ये जो ऑप्शन है इस ऑप्शन कुछ काम के लिए है ही नहीं। उसके बाद दोस्तों बाकी जो ऑप्शन है मैं आप लोगों को दिखाता हूँ। जैसे कि लेयर पर क्लिक करना है, यहाँ माइक के बारे में मैंने बात कर लिया है ऑलरेडी। उसके बाद दोस्तों देखिए बाकी जो ऑप्शन है, जैसे कि दोस्तों यहाँ देखिए लेयर, लेयर से आप क्या क्या काम कर सकते हो। जैसे कि दोस्तों आप रिव्यू वीडियो बनाना, बनाना चाहते हो, रिव्यू वीडियो, तो दोस्तों आप जहाँ से ये वीडियो इनपुट करना चाहते हो, एक्स्ट्रा वीडियो जो है आप दिखाना चाहते हो ऑडियंस को, तो दोस्तों ये डंडा यहाँ पर रखना है, लेयर पर क्लिक करना है। टॉप पर दोस्तों देखिए मीडिया है, मीडिया पर क्लिक करना है। उसके बाद दोस्तों जो भी वीडियो आप ऑडियंस को दिखाना चाहते हो, चलिए मैं ये वीडियो चूज कर लेता हूँ। इसके बाद मैंने ऐड किया है, इसके बाद डाउन पर क्लिक करना है। दोस्तों ये जो वीडियो है देखिए नीचे और एक लेयर ऐड हो चुका है। ये वीडियो आप छोटा भी कर सकते हो, बड़ा भी कर सकते हो, आपका मर्जी, आप जहाँ रखना चाहते हो आप रख सकते हो। तो दोस्तों देखिए मैंने यहाँ रखा है। उसके बाद दोस्तों अगर आप चाहते हो कि ये जो वीडियो है आप पूरी वीडियो में दिखाना चाहते हो, तो दोस्तों वीडियो की जो लेंथ है देखिए बहुत छोटा है, इसलिए अगर दोस्तों आपकी वीडियो बहुत छोटा है और ये वीडियो ज़्यादा है तो दोस्तों आपको यही से आप ये वीडियो आगे तक खींच सकते हो। तो दोस्तों देखिए इस वीडियो की लेंथ इतना ही है, इसलिए आगे नहीं जा पाया है। तो चलिए दोस्तों मैं ये लेयर डिलीट कर लेता हूँ। डिलीट करने के लिए लेफ्ट साइड पर डिलीट बटन है, क्लिक करना है। उसके बाद दोस्तों आप क्या करना है कि मान लीजिए आपकी वीडियो में आप बैकग्राउंड म्यूजिक ऐड करना है। बैकग्राउंड म्यूजिक ऐड करने के लिए दोस्तों यहाँ आप देख सकते हो ऑडियो, ऑडियो पर क्लिक करना है। आपकी मेमोरी में जो भी बैकग्राउंड म्यूजिक है आप यहीं से डाल सकते हो। तो जैसे कि दोस्तों मैं ये गान जो गाना है मैं चूज़ कर लेता हूँ। चूज़ करने के बाद दोस्तों ये प्लस आइकन पर क्लिक करना है। दोस्तों जैसे आप प्लस आइकन पर क्लिक करेंगे उसके बाद दोस्तों आपके वीडियो में ये बैकग्राउंड म्यूजिक जो ऐड हो जाता है। इसके बाद दोस्तों डाउन ऑप्शन पर क्लिक करना है। उसके बाद दोस्तों एक चीज़ आपको ध्यान देना है, जैसे कि दोस्तों मान लीजिए आपके वीडियो की जो आवाज़ है आप हंड्रेड परसेंट आवाज़ जो साउंड है आपने हंड्रेड पर रखा है, तो इस लेयर पर क्लिक करना है जो नया ऐड हुआ है। क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ देखिए एक माइक की आइकन दिया गया है, तो इस माइक की आइकन पर क्लिक करके दोस्तों इस लेयर की जो मतलब आप घटा भी सकते हो, लेकिन दोस्तों सबसे बेहतर जो है इस लेयर पर क्लिक करना है। और दोस्तों ये जो ऑप्शन आप देख सकते हो इस ऑप्शन पर क्लिक करके दोस्तों आपको मैक्सिमम 20 से 25 तक रखना है। अगर दोस्तों इससे ज़्यादा आप रखोगे तो आपकी जो आवाज़ है बैकग्राउंड म्यूजिक से पूरा काट कर देगा, इसलिए दोस्तों बैकग्राउंड म्यूजिक की जो साउंड की जो वॉल्यूम है बहुत ही कम रखना है, जैसे कि 20 से 25 तक आप रख सकते हो। तो दोस्तों चलिए मैं सेव कर लेता हूँ। इसके बाद दोस्तों देखिए यहाँ देखिए लेयर पर क्लिक करना है। इसके बाद दोस्तों अगर आपकी फेस या दोस्तों यहाँ देखिए इफेक्ट यानी कि एफएक्स, इस पर क्लिक करके दोस्तों आप क्या काम कर सकते हो। जैसे कि दोस्तों आप किसी एक चीज़ ब्लर करना चाहते हो तो दोस्तों यही से ब्लर किया जाता है। जैसे कि दोस्तों बेसिक इफेक्ट इस पर क्लिक करना है। दो ऑप्शन देखने को मिलता है, कोई भी आप चूज कर सकते हो। जैसे कि मेरा मुंह जो है मैं ब्लर करना चाहता हूं तो दोस्तों यहाँ इस लेयर पर क्लिक करना है और दोस्तों ये आप एक पार्टिकुलर एरिया आप ब्लर कर सकते हो, यहाँ से आप देख सकते हो। इसके बाद दोस्तों डाउन पर क्लिक करना है। चलिए मैं ये डिलीट कर लेता हूँ। तो दोस्तों डिलीट करने के बाद दोस्तों फिर से लेयर पर क्लिक करना है। सेकंड जो ऑप्शन है दोस्तों देखिए ओवरले, ओवरले से आप दोस्तों आपके वीडियो में आप स्टिकर वगैरह ऐड कर सकते हो। यहाँ देखिए क्लासिक स्टिकर, इस पर क्लिक करके दोस्तों आप स्टिकर वगैरह देख सकते हो। जो भी स्टिकर आपके वीडियो में ऐड करना है, इनपुट करना है, आप यहीं से इनपुट कर सकते हो। इसके बाद डाउन पर क्लिक करना है, लेयर पर क्लिक है, आप जहां मर्जी है वहां आप रख सकते हो। इसके बाद दोस्तों डाउन पर क्लिक करना है। इसके बाद दोस्तों फिर से लेयर पर क्लिक करना है। यहाँ देखिए दोस्तों देखिए टेक्स्ट, आपके वीडियो में आप कुछ भी लिखना चाहते हो तो दोस्तों टेक्स्ट पर क्लिक करके आप कोई भी चीज़ लिख सकते हो। जैसे कि मैं यहाँ टाइप कर लेता हूँ kinemaster, तो यहाँ दोस्तों मैंने kinemaster टाइप कर लेता हूँ, M A S T E R kinemaster मैंने टाइप किया है। इसके बाद दोस्तों सिंपली ओके पर क्लिक करना है। दोस्तों ये जो kinemaster मैंने टाइप किया है ये आप छोटा भी कर सकते हैं, बड़ा भी कर सकते हो, जहाँ मर्जी आप वहाँ रख सकते हो। जैसे कि सबसे मैं नीचे सेट कर लेता हूँ। तो दोस्तों ये जो kinemaster मैंने टाइप किया है इस टाइप की डिज़ाइन भी मैं कर सकता हूँ। जैसे कि यहाँ डबल ए आप देख सकते हो, इस पर क्लिक करके दोस्तों जो भी डिज़ाइन आप रखना चाहते हो, जैसे कि नोटो सेरिफ बोल्ड इटालिक इस ऑप्शन में चूज करता हूँ, डाउन पर मैं क्लिक करता हूँ, यहाँ देखिए डिज़ाइन हो चुका है। दोस्तों ये जो टाइप मैंने किया है इसमें अगर आप काला डालना चाहते हो तो दोस्तों यहाँ एक वाइट बॉक्स आप देख सकते हो, इस पर क्लिक करना है। जो भी कलर आप चूज रखना चाहते हो दोस्तों आप रख सकते हो। जैसे कि दोस्तों मैं रेड चूज कर लेता हूँ, तो दोस्तों यही से दोस्तों रेड जो है आप चूज कर सकते हो। जैसे कि दोस्तों यहाँ आप देख सकते हो। तो दोस्तों जो भी कलर है आपको चूज़ करना है। अगर दोस्तों यही से डायरेक्ट चूज़ नहीं हो रहा है तो दोस्तों यही से आप ये कलर जो है आप चूज़ कर सकते हो। जैसे कि दोस्तों यहाँ आप देख सकते हो। तो दोस्तों यही से कलर चूज़ करना है। तो दोस्तों यहाँ मतलब आपको मैन्युअली थोड़ा बहुत टाइम लगता है, तो यही से दोस्तों आप कलर भी चूज़ कर सकते हो। जैसे कि दोस्तों आप देख सकते हो ब्लैक हो चुका है। तो उसके बाद दोस्तों मान लीजिए इस कलर के बैकग्राउंड में आप कलर डालना चाहते हो तो यहाँ दोस्तों आपको क्या करना है कि दोस्तों नीचे की तरफ स्क्रॉल डाउन करना है। यहाँ दोस्तों आप देख सकते हो बैकग्राउंड कलर, तो सिंपली ये ऑन करना है। इसके बाद दोस्तों उसी के ऊपर फिर से क्लिक करना है। जो भी कलर आप रखना चाहते हो, जैसे कि मैं वाइट वाइट रखना है या जो भी रखना है दोस्तों यही से आपको कलर चूज़ करना है। चलिए मैं ऐसे ही सिलेक्ट कर लेता हूँ, आपके हिसाब से आपको चूज़ करना है। उसके बाद दोस्तों डाउन ऑप्शन पर क्लिक करना है। उसके बाद दोस्तों फिर से आपको लेयर पर क्लिक करना है। जो भी दोस्तों देखिए नीचे देखिए हैंड राइटिंग, जो भी आपके वीडियो में आप हैंड राइटिंग करना चाहते हो इस सबसे नीचे जो ऑप्शन है इस ऑप्शन पर क्लिक करना है। यहाँ दोस्तों देखिए एक तीर की निशान है, तो इस पर क्लिक करके दोस्तों आप आपकी वीडियो में और देखिए मैं देखिए ये जो देखिए मैंने ये चूज़ किया है। तो यही से दोस्तों ये काम किया जाता है। दोस्तों इतना ही नहीं, आप एक पेन भी सिलेक्ट कर सकते हो, जैसे कि पेन मैंने सिलेक्ट किया है। तो दोस्तों ये काम यही से किया जाता है। तो चलिए दोस्तों मैं ये दोनों चीज़ जो है मैं डिलीट कर लेता हूँ। और उसके बाद दोस्तों बाकी जो ऑप्शन है मैं आप लोग को बिल्कुल क्लियर दिखाने वाला हूँ कि कैसे काम किया जाता है। तो यहाँ दोस्तों जो kinemaster है मैंने ये भी डिलीट कर लेता हूँ। उसके बाद दोस्तों फिर से देखिए लेयर की जो ऑप्शन है सारी ऑप्शंस के बारे में मैं मैंने बात कर लिया है। उसके बाद दोस्तों आप बात करते हैं कि दोस्तों बाकी जो है कि वीडियो की बैकग्राउंड कैसे रिमूव करना है। बैकग्राउंड रिमूव करने के लिए दोस्तों आपको क्या करना है कि सबसे पहले तो दोस्तों मान लीजिए आपको बैक चले आना है। चलिए मैं बैक कर लेता हूँ। तो दोस्तों मैंने बैक पर ऑलरेडी क्लिक कर लिया है। उसके बाद दोस्तों सबसे पर, पहले दोस्तों आपको प्लस आइकन पर क्लिक करना है। उसके बाद रेशो आपको चूज करना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ मीडिया पर क्लिक करना है। सबसे पहले दोस्तों बैकग्राउंड आप देख सकते हो, बैकग्राउंड पर क्लिक करना है। जो भी आपके बैकग्राउंड में कलर आप फिक्स्ड करना चाहते हो, जैसे कि मैं व्हाइट या चलिए मैं ये येलो कलर सिलेक्ट कर लेता हूँ। इसके बाद डाउन ऑप्शन पर क्लिक करना है। इसके बाद दोस्तों इस ऑप्शन पर क्लिक करके फास्ट पोजीशन पर लेकर आना है। उसके बाद दोस्तों आपको क्या करना है कि मीडिया पर क्लिक नहीं करना है दोस्तों, आपको लेयर पर क्लिक करना है। उसके बाद दोस्तों फास्ट टॉप पर जो मीडिया है मीडिया पर क्लिक करना है। उसके बाद दोस्तों जो भी वीडियो की आप बैकग्राउंड रिमूव करना है आप कर सकते हो। चलिए दोस्तों मैं ये ग्रीन कलर जो है मैं ये रिमूव करना चाहता हूँ। उसके बाद दोस्तों ये जो है आप अपने हिसाब से आप दोस्तों ये बराबर कर सकते हो। अदरवाइज दोस्तों यहाँ देखिए सीजर की राइट साइड पर जो ऑप्शन है, इस ऑप्शन यहाँ आप अगर क्लिक करोगे तो ऑटोमेटिकली दोस्तों फिक्स्ड हो जाता है। इसके बाद दोस्तों बैकग्राउंड कैसे रिमूव करना है, रिमूव करने के लिए दोस्तों आप देख सकते हैं कि नीचे जो एक्स्ट्रा लेयर है, इस वीडियो की जो लेयर है, लेयर पर क्लिक करना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ देखिए कुछ ऑप्शन आ चुका है। तो यहाँ दोस्तों एक ऑप्शन देखने को मिलता है जैसे कि क्रोमा की, तो इस ऑप्शन पर क्लिक करना है। उसके बाद दोस्तों क्रोमा की एनेबल कर देना है। जैसे दोस्तों आप एनेबल करेंगे उसके बाद दोस्तों आप देख सकते हो कि बैकग्राउंड जो है बिल्कुल रिमूव हो चुका है। यहाँ दोस्तों एक बॉडी का है और एक बैकग्राउंड का है, तो दोनों चीज़ आप अपने हिसाब से आपको आ, मतलब मैनेज करना है। जैसे कि मैंने मैनेज किया है। इसके बाद डाउन ऑप्शन पर क्लिक करना है। दोस्तों इस वीडियो की लेंथ जितना है उतना तो आपको ये बैकग्राउंड जो है सामने खींच लेना है, जैसे कि मैंने खींच लिया है। उसके बाद डाउन ऑप्शन पर क्लिक करना है। तो दोस्तों बिल्कुल आसान तरीका है बैकग्राउंड रिमूव करने का, यहाँ आप देख लीजिए। और बाकी जो दोस्तों चीज़ है, जैसे कि मान लीजिए ये वीडियो कंप्लीट हो चुका है, इसके बाद ये वीडियो सेव करना है। सेव करने के लिए दोस्तों यहाँ लेफ्ट साइड पर देखिए शेयर आइकन है, इस पर क्लिक करना है। उसके बाद दोस्तों आपको क्या करना है कि दोस्तों YouTube के लिए वीडियो अगर आप बनाना चाहते हो तो 720 रखना है, रेजोल्यूशन जो है, फ्रेम रेट जो है 24 सिनेमा आपको चूज करना है, बिट रेट जो है दोस्तों मैक्सिमम आपको five M five M B P S आपको चूज करना है। इसके बाद दोस्तों एक्सपोर्ट ऑप्शंस पर क्लिक करना है। दोस्तों जैसे आप एक्सपोर्ट ऑप्शंस पर क्लिक करेंगे, जितना वीडियो लंबा है उतना टाइम लगता है, जितना छोटा है उतना कम समय लगता है। तो दोस्तों यही से वीडियो कंप्लीट करना है। तो दोस्तों वीडियो कैसा लगा है जरूर इस वीडियो के कमेंट बॉक्स में जो भी आपका राय है बताना है। तो दोस्तों वीडियो आज के लिए इतना ही है।